बागवन भाईयों नमस्कार होटी कल्चर टॉक शो में आप सभी का स्वागत है आज होटी कल्चर टॉक शो काफी दिनों बाद हो रहा है आप सभी पी जानते होंगे मैं पिछले दिनों कश्मीर टूर पर गया था इसलिए काफी दिनों बाद आज होटी कल्चर टॉक शो हो रहा है तो आज मेरे साथ होटी कल्चरल टॉक शो में मेहमान वागवान साथी है Mr. बिलाल एहमत जी जो की कश्मीर जिला पुलबामा के रहने वाले हैं आईए बात करते हैं बिलाल एहमत जी से बिलाल एहमत जी नमस्कार और टॉक शो में आपका स्वागत है अधार सर्थ थैंक यू जी आप कश्मीर के पुलबामा जिलासे हैं जी बिल्कुल है और कैसे बागवानी हो यह पुलबामा में यहां तो वही जो पुराने तरीके हैं उसी हिसाब से भी बागवानी चल रही है तो जब जो अभी नए और्चेट्स लगे हैं उनमें थोड़ा जो टेक्नालोजिकल इंट्रवेंशन है वह एड़ाप्ट कर रहे हैं लेकिन जो ट्रैडिशनल फार्मिंग जो होती है जो ट्रैडिशनल और्चेड्स हैं वो तो पुराने हिसाब के ही अभी चल दे हैं तो क्या कश्मीर में क्या यह फंगल डिजीजीजिस का ज्यादा रहता है जो यहां पर जो होती है तो वह बहुत बड़ा एकनोमिक देता है हम उसे बहुत एकनोमिक होते हैं तो पिछले साल भी हमने देखा कि बहुत सारा जो जो अपर उसने इस साल का जो तो उस पर भी बहुत सारा नुफ्टान कर दिया कि जी मैंने देखा मैं अभी कश्मीर टूर पर था तो मैंने देखा कश्मीर के लगबक सब जगापर इतने और यहां पर अभी नहीं है इसका तो कोई दूर दूर तक कोई सब्सक्राइब करें हैं जिससे कि जो फंगल डिजीज होते हैं उनको हम कैसे कर सकते हैं यह तो तभी मुम्किन है जब हम जो पेड़ का माइक्रो क्लाइमेट होगा वह हम मैंटेन करेंगे मईसे मँटे हाँ जिसके होता है वहां की वहीं ऊदर नहीं जाते है जिससे जो पैस्टिस है उनको फेवरेबल एंवरेमेंट मिल जाता है जिससे वो हमारी क्रॉप को डेस्टॉइ तर पाता है जी बिलकुल पिश्मीर की जो जमीन है बिलकुल सीधी फ्लैट लैंड है बगीचे देखकर के मज़ा आता है ऐसे खेत हैं यहां से नजर मारो तो ला की है कि धूप जो है वो अंदर नहीं पहुंच पाती है पौधे के अंदर और बिलकुल केनोपी को जो है दो प्लांट की केनोपी को एकदम सटाया गया है एकदम मिली विया आपस में दो पेड़ों की केनोपियां और साथी साथ जो जो केनोपी के अंदर एरेशन के लिए जगए होनी चाहिए थी sun penetration के लिए जगए होनी चाहिए थी जो windows खोलनी चाहिए थी के अंदर प्रूनिंग के द्वारा वो मेरा यह मानना है मैंने जो देखा प्रूनिंग के उपर zero work है कश्मीर में देलकुल देलकुल यहां तो वही जो हमें प्रूर जुनिया हमें सिखाया प्रूर जो उनको तो यह पता नहीं होता है कितने टाइप के हुते हैं कैसे काट मारना है वह तो वही जो उन्हें ने अपने पर वह से शिखा है उसी हिसाब से अभी चल रहे हैं तो उसमें हमें बहुत अभी काम करने बाठी है यह जो स्कूल आप मॉडरन एपल फार्मिंग की तरफ आई गें तो आप से जानना चाहूंगा कि आपने कब एंडूल किया था कितना करीब चार-पांच नहीं होगे अच्छा अच्छा तो पहले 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 जो पता नहीं था कि वह भी वाइटन करनी होते हैं मैंने इसकी लिंक देंगे हमें बाद में तो वह मैंने मिस किये इसलिए मैं आपको बार-बार पर्शू कर रहा था इसके लिए कि जो वेबिनार से मिस्ट हुए हैं उनकी आपको हमें रिकॉर्डिंग देंग देंगे तो वह वीडियो आपने देखी हैं फूरी तो नहीं लेखी लिगें बहुत सारी इसमें देख हैं तो बहुत सारा नॉलज्ज मिल रहा है ऐसे ऐसे से इस्ट समट पर एक्पल ऑड़ की शूपडर देख हमें तो हमें तो एपल की हिस्ट्री मालूम नहीं तो ये कहां से आया कैसे आया ते्पर श्री आपको इस चीक है अच्छा वीडियोज आपने देखी और वेबिनार क्या अभी तक एक भी वेबिनार अटेंड नहीं किया आपने कुछ किया है जो पहले जो थे न हमारे से पहले दो-तीन वेबिनार्स वो मैं अटेंड नहीं कर पाया लेकिन उसके बाद से तो तो चाय है वह किसा लगता है वेबिनार जो कंटेंड दिया जाता है जो जानकारी दी जाती है उसके बारे में क्या वीड़ यहां इस पर बहुत अच्छा है, आपने बहुत अच्छा रिचर्च किया है और आप हमें प्रैक्टिकल चीज़ों का नालेज दे रहे हैं अभी, एक तो होता है थी, इस है थेरिटिकल, कोई भी बुक ले ली, बुक मैंसे पढ़ लिया जो उसमें लिखा है वही, लेकिन आप हमें जो प्रैक्टिकल जो आपने अपने और्चेट में किया है या जो आपके बुरों ने जो आपने खिया है, तो आप हमें उसकी नॉलेज है कश्मीर में इतनी ज्यादा जरुरत मुझे लगता है इतनी जरुरत है बागवानों को modern apple farming सीखने की pruning training सीखने की chemicals के बारे में जानकारी रखने की और किस तरह से इन chemicals का use किया जाए किस तरह इनको कम किया जा सकता है किस तरह pruning और training के द्वारा हम लोग pest control कर सकते हैं यह सारी चीजें सीखने की जरूरत कश्मीर के बागवानों को बहुत ज्यादा है तो इसमें आप क्या कहेंगे कश्मीर के बागवानों के लिए आप अगर कश्मीरी में कहेंगे तो और अच्छा होगा क्यूंकि बहुत सारे लोग हिंदी भी नहीं समझते हैं कश्मीर में अच्छा आपको आवाज आ रही है बिलाल जी अब आप वीडियो बंद करें एक बार कैमरा ओफ करें आपको आपको अब आरी आवाज तरह आ रही है जिसमें कुछ है आपको नेट चला गया रहता है ठीक है अच्छा तो आप कश्मीरी में नहीं आप हिंदी में बोलना चाहते हैं मतलब यह है अब बात करेंगी इंटी जो हमारे हमाचन के विवाई यह उत्राक्षन के बाई अभी हमें देख रहे हैं उनको भी समझा बहुत बड़ी आप बड़ी आप बड़ी आप बड़ी आप चलिए हिंदी में आप बताएं कि क्या जरूरत है जी जो आप की जटी आप अपने प्रोग्राम उसमें बताते रहते हैं अपने प्रूग्रम ले नहीं नहीं कि आए इसमें तो उत्म अभी रुजान नहीं बड़ा है लेकिन ज्टी में लेकिन के चमी करने तो जितना भी हमें modern apple farming की जो जानकारी है या इसकी जो टेक्निक्स को गया रहे हैं, वो हमें, जो school of modern apple farming है, उसमें हमें हर एक चीज की बड़ी बारी से बारी जानकारी दी जाती है, महांदेशे की for example, हमारा जो important होता है, nutrition management का, तो nutrition management में जितनी भी हमें हमारे अभी spectators होए, तो उसमें तो आपने हर एक चीज का mention किया कि अगर आप natural farming कर रहे हैं, तो क्या-क्या चीजे जानी है, अगर आप chemical farming की तरब जा रहे हैं, तो कौन-कौन सी चीज़े आपको यूज़ आप चाहें तो आपको क्या-क्या करना चाहें, कैसे इंटेग्रेटर न्यूट्रिशन मेनेजमेंट का इसी तरह जो पैस्ट मेनेजमेंट है, उसमें भी आपने बायो कंट्रोल एजेंट का बताया, अपने चेमिकल नेचरल पर नेचरल होता है, तो यह सारी चीजे जब तक एक बागवान ना समझ पाए, तो मुझे लगता है कि उसकी बागवानी तब तक फेले, यह तो वैसी बात है कि आप उसकी अनजान आदमी को उठा करके बैठा देए, किसी मीशिन पर आप इस पर काम करो, जब तक उसकी बेसिक्स में सिखेगा, जब तक उसकी वरकिंग में ने सिखेगा, जब तक उसकी फंक्शन ने सिखेगा, तक उसकी नुफ्सान करेगा, वही हमारे हाँ अभी चल रहा है, जो हमारी बागवानी यहां पर हो रही है, इसमें किसी को कोई नौलेज ही नहीं, हमारे जो, अब तो यह तो कहना गलात है, जो हम यहां पर करता है या अगर हम को इसका काम कहां पर होता है यह कहां पर आपको चाहिए हो तो यह सब चीजें के लिए हमें एक ऐसे पड़ाइद को जुरूरत है यहां पर हमें बारीक से बारीक जानकारी मिल जाए मैं आपको बताओं का रोल यहां तो हमें पहले बोला जाता था कि नहीं जी आप एक काम करो आप जैसे ब्लूमिंग होती है ब्लूमिंग में चल सम दे दो अप फिर उसके बार नहीं लेना है तो जीरे-दीरे यह जो गलक संसर्प्स जो मिस कंसर्प्शन आया है यह तो निकालने ही पड़ेंगे इसके ल की प्लेक्टिकल नॉलेज मिलती है जी जी चीक है आचा बिलाल एमड़ जी आपकी एक व्रीडियो मैंने देखी कि आप मैनियोर बनाते हैं, ट्राइबो डर्मा सुदो मुनास मिक्स करके आप लोगों को कश्मीर के लोगों को आप मैनियोर दे रहे हैं, वो प्रिक्यों क्या है, मन की बात कारेकर में उसमें वो उसका जिक्रू हाता क्या? पर जो हमारा लोकल ट्राइकोडर्मा फ्रेन है, ट्राइकोडर्मा वरेडी, तो उसके आइसलेशन में मुझे थोड़ा टाइम लगा, इसलिए मेरा फोड़ ये पीछे चला गया, मेरा तो मुझे पहले करीब 10 साल पहले ये लगवाना था, लगाना था ये अपना प्रोजेक् तो अब ये जो हम कर रहे हैं एक तो हम और-गेनिक मैनुवर बनाते हैं, और-गेनिक मैनुवर के साथ, उतमें दो बायो-कंत्रोलadora लागाते हैं, और दूसरा चेडोमॉना, तो हम ये चाहते हैं कि जो भी स्वाईल-बॉर्डन डिजीजिजिस होती हैं, उनको हम बायो-कं अभी तक जिनको भी हमनी अपना ट्राइब और में कमपूस दिया है बहुत ही मालेजी सैट्पाइड है और एक बात मैं आपको पता हूँ एक साल पहली की मेरे पास booking रेची मालेजी अभी जो सेप्टेमबर है अभी सेप्टेमबर की बुचिंग के लिए मैंने पिछले सेप् इस हजार तीन हजार कॉंटल यानि कि पचास किलो के छे हजार बैख आप जो है एक एक एन्वली बनाते हैं यह जो मैन्यू है इसके अंदर ट्राइकोडर्मा और सूदोमोनास डलावाई जो इसको खास करते है रूप्रोट के लिए एक खास रेमेडी है खास औस्दी है यह क्योंकि ट्राइकोडर्मा सूदोमोनास यह नॉन वेजिटेरियल फंगाई है जो कि जो फंगस पौधे को नुकसान करती है उसको यह खा जाती है किसानी मैं अगर मैं बात करूं किसान की भाशा में अगर मैं बात करूं आम लेंग्विज अगर देश करूं तो तो यह जो अगर पचास किलो का उसके अंदर ट्राइकोडर्मा सूदोमोनास वह पहले से मिक्स है तो यहां पर भावन भाईयों को यह फाइदा मिलता है कि मिला मिलाया बना बनाया मैं उनको मिलता है और दूसरा कश्मीर के लोग है पुलवामा जिला के हैं चाहे उसके आफ़ास के ज जोपियान पुलवामा के साथ लगता है तो मुझे ज़्यादा नाउनिज नहीं है गया मैं सभी जिलों में हूं लेकिन जोग्रफी करी मैंने देखा नहीं है मैं साहिदंग से कश्मीर का तो इतना मुझे जाने कि कुलगाम अनंतनार और शोपियान यह तीनों डिस्टिक ज सब्सक्राइब के लिए तो यह सब चीजें जो है आसपड़ोस के बादवां जाकर के बिलाल एमत जी के पास बुलवामा में जाकर के देख सकते हैं और जैसे इनका थी इनकी जो इनका जो पॉड़क्त है तो वह एक साल पहले बुक हो जाता है इसलिए बुक होता है क्योंकि लोगों को उससे प्राइब हो रहा है और यह बहुत जरूरी भी है मैं भी अपने जब भी वेबिनार होते हैं रूप्रोट की बात खास करके जब आती है तो रूप्रोट में सबसे ज्यादा असर कारत ट्राइकोडर्मा और सुदोमोनास ही है इसलिए ट्राइक आथ हैगी और सबसार अपना आपके गा उन्यॉत का, आपके जिला का, आपके कश्मीर का बागवान जो है उसकी हेल्फ भी हो जाएगी और क्योंकि य ागवान भाईओं आप के लिए चाह बना रहें जो हमारे पास लड़के आते हैं उनको हम पूरी ट्राइनिंग भी दे देते हैं कि कैसे-कैसे आपको बनाना है लेकिन अब यह है कि ट्राइकोडर्मा और स्विड़ो मोनस्का तो हम उनको प्रॉडक्शन नहीं बता सकते हैं कि उसके लिए बहुत सारा आपको तो पता ही है व हेसे पीज का अब खयार लगना चैए तो सारी हम वहां पर हम सब्सक्त लोगी का हम वहां पर चारते हैं जो भी हमें देख रहे हैं जो अपने जानकारी को चार चांद लगते हैं और जानकारी बढ़ती है इसी तरह से आप भी बाकी बागवानों के साथ जो भी आपके पास आते हैं उनको आप समझाते भी हैं कि आप अपने यहां पर खुद मैनियोर बना सकते हैं तो यह एक और अच्छी बात है और उमीद है आ आपको आपकी प्रडोस के बागवानों का और सपोर्ड मिलता रहेगा आपकी यह तीन हजार तीन हजार कुंटल की जो प्रोड़क्शन एन्वल है यह जल्दी ही छे हजार कुंटल हो जाए ऐसी मेरी कामना है जी बिल्कुल जी अच्छा बिलादे मजी अंत में आप अरणाचार प्रदेश के बागवान उनको को मेसेज यहां टॉक्शो के माधिम से देना चाहे है तो आप से ही हमें मेर रहे हैं लेकिन थिर भी थोड़ा सा हम बताएंगी जैसा कि आप हार एक लेक्टर में बोल रहे हैं कि जो हमें स्वाइल मिले है यह हमें अपने अपने से एक अमानत मिलिए तो हमें इसको प्रेजर्व करना चाहिए कि हमें भी आगे यह पासं अगर हमने इसमें कोई खायानत कर दीए नहीं घमिकल जड़ा अई तो जो हमारी आने वाली पीड़िया है वो हमें कभी इसके लिए नहीं बख़ता है तो इसके लिए सबसे मेरी यह सब्सक्राइब करना चाहिए तो ज्यादा हमें द्यान पिद्धियनाइट है जो और्गेनिक मैटर है इससार कांटेंट बढ़ाने कुछ यह मेरी सब्सक्राइब जी बिल्कुल सब्सक्राइब कि यूज आवशेक्ता नुसार हो जितनी जवर्वत है उतनी केमिकल का यूज किया जाए अगर आप और्ग्यानिक फार्मिंग नहीं करना चाहते हैं आप कम से कम यूज करें गेमिकल का ताकि जमीन की उपजाव क्षम्ता उर्वरा शक्ति और जमीन के अंदर की माइक्रोवाइल एक्टिविटी जो माइक्रोवाइल के अंदर का वो बना रहे और जो मिट्टी जो जमीन जो जाओ मिट्टी हमें हमारे पूर्वजों ने हमारे पेरेंस ने हमें सौपी है इसी तरह की जमीन हम लोग अपने आनेवादे जेनरेशन को भी सब पाए और वो भी इस मिलती से खूब अन ग्रहन कर पाए वो भी उत्पादत रही ले पाए इसके लिए हमें जरूर एक कदम आगे बढ़ाना चाहिए तो होटीकल्चर टॉक्सों में आने के लिए बिलाल अमत जी आपका बहुत बहुत हन्यवाद आपसे मुलाकात होगी व तो बागवान भायों आप भी modern apple farming सीखें बागवानी से संबंदिक आधूनिक जानकारियां आपको अवश्यक रूप से होने चाहिए कश्मीर के बागवान भाईयों को कहना चाहूंगा बहुत ही ज्यादा आवशकता कश्मीर के बागवान भाईयों को आधुनिक जानकारियों की है किस तरह से बगीचों में प्रूनिंग ट्रेनिंग, माइक्रो क्लाइमेट मॉडिफिकेशन, सोयल की उपजाओ शम्ता वापस लाना, नई वराइटीज या नई स्ट्रेंज के उपर किस तरह जाए जाए और किस तरह हम जो है नए और्चर को अच्छे से अस्टाब्लिश कर सकते हैं ताकि जल्दी रिटान और एक फ्यूचर और और्चर हम अस्टाब्लिश कर सके और साथ इसाथ जो पुराने सीडलिंग और्चर्ड्स हैं, जो पुराने बगीचे हमारे हैं, उन बगीचों में हम किस तरह से प्रोड़क्टिविटी बढ़ा सकते हैं, किस तरह से हम क्वालिटी बढ़ा सकते हैं, किस तरह से हम पेस्ट मैनेजमेंट आसानी से कर सकते हैं, ये सब चीजें सीखने के लिए आप भी बिलाल एमर्जी की तरह स्कूल और मॉडरन एपर फार्मिंग के साथ जुड़ें अभी लॉगिन करें गूगल के उपर सर्च करें www.chittuchohan.com या फिर हमारा कस्तमर केर नंबर 988-688-42 इस नंबर को सेफ करें और इस नंबर के उपर दस बजे से शाम पांच बजे तक आप कॉल करके पूर सकते हैं कि किस तरह से आप स्कूल और मॉडरन एपर फार्मिंग में जॉइन हो सकते हैं तो बागवान भाईयों आपसे मुलाकात होगी कल शाम साधे साथ बजे और्टी कल्चर टॉप शो में तब तक के लिए नमस्क कांच जेहिं जेवारा